आज हम बनाएंगे चिली चिकन इसके लिए मैंने लिया है चिकन ब्रेस्ट आदा किलो जिसको मैंने रेड चिली पाउडर जिंजर गार्लिक पेस्ट और सॉल्ट डाल कर पहले से मैरिनेट करके रखा है अब इसमें एक अंडा डालना है तोड़के और फिर उसमें एक टेबल स्पून कॉर्ण फ्लार और एक टेबल स्पून मैदा डाल कर अच्छी तरह से इन सब चीजों को मिक्स करना है अगर आप चाहें तो बोन वाले पीसेज भी ले सकते हैं चिकन ब्रेस्ट की जगे चिकन ब्रेस्ट के चोटे चोटे टुकडे लेने हैं हमें ताकि जब हम इसको तेल में फ्राइ करें तो ये अच्छी तरह से पक जाए इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको 10 से 15 मिनट तक मैरिनेट होने के लिए रख दे अब हमें कड़ाई में मीडियम होट ओयल लेंगे और उसमें इन चिकन के पीसे को डाल देंगे और हम इसको डी फ्राइ करेंगे इसको दोनों तरफ से पलटे हुए गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है और उसके बाद हम इसको तेल से बहार निकाल लेंगे अब हम चिली चिकन के लिए अपनी सबजियों को फ्राइ करना शुरू करेंगे इसके लिए मैंने होट ओयल में सबसे पहले प्याज को डाला है जिसको मैंने लंबा लंबा पतला पतला काट लिया है इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज प्याज लिया है प्याज को हमें 2 मिनट तक पकाना है उसके बाद मैंने इस में दो कटीवी हरी मिर्च डाली है और दो शिमला मिर्च को लमबा-लमबा काट के इसके अंदर डाला है अब इन सभी चीजों को हाई फ्लेम पे हमें तीन मिनट तक पकाना है जब तक हमारी ये सबजियां पक रही हैं हम तब तक इसमें डालने के लिए सॉस की त्यारी कर लेते हैं अब एक बाउल में मैंने एक टेबल स्पून होट अन स्वीट चिली सॉस एक टेबल स्पून रेड चिली सॉस एक टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस एक टेबल स्पून सोया सॉस और एक टेबल स्पून टमाइटो केचप डालकर मैंने सब चीजों को अच्छी दर से मिक्स कर हमने जितने भी सॉस को मिक्स किया है उन सभी में सॉल्ट होता है इसलिए हम इस सब्जी में बस एक चुटकी सॉल्ट डालेंगे और उसके बाद मैंने जो सारे सॉस मिक्स करके रखे हैं उनको इसके अंदर डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिक्स करूँगी इन सब चीजों को मिक्स करने के बाद हमें इसको दो मिनट तक हाई हीट पे पकाना है दो मिनट बाद एक कटा हुआ ग्रीन अनियन इसके अंदर हमें डालना है और उसके बाद जो हमने चिकन के पीसेस फ्राइ करके रखे थे वो भी इसमें डालना है और इन सबी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करना है अब इन सबी चीजों को हमें तीन मिनट तक और पकाना है हाई फ्लेम पे अब हम इसमें डालने के लिए कॉन फ्लार का बैटर बनाएंगे इसके लिए मैंने आध़ टी स्पून कॉन फ्लार लि अब इस चिकन के मिष्रण में हमें 3 टी स्पून कॉनफ्लार का मिष्रन डालना है थोड़ा-फोड़ा करके और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है कॉनफ्लार डानने के बाद हमें इसको 5 मिनट तक और पकाना है मीदियम फ्लेम पे चिली चिकन अब सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है इसको आप फ्राइड राइस या नूडल के साथ सर्व कर सकते है अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स फर वाचिंग